दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही एक यूज़फुल वीडियो लेकर आई हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और आप देख सकते हैं ये है हमारा मैरीगोल्ड का पौधा और ये हमें पूरा साल भर भी फ्लावरिंग देता है और सीजनल प्लांट भी होता है ये समर वाला और विंटर वाला। ये हमारा जो प्लांट है ये विंटर वाला प्लांट है और इसकी जो ब्लूमिंग है वो कैसे ले हम इतनी सारी, आप देख सकते हैं इसको, इसमें कितने ज़्यादा और कितनी मतलब बुशी बना हुआ है ये और कितने बड़े बड़े से फ्लावर्स आ रखे हैं, कुछ छोटे छोटे भी आ रखे हैं जो कि बड़े हो जाएँगे थोड़े टाइम पे। और कुछ फ्लावर तो दोस्तों जो कुछ एक गलतियाँ हैं पहले उनको हम बताते हैं कि हम क्या करते हैं। सबसे पहले जैसे हमारा जो ये फ्लावर्स है ये मैंने निकाल के नहीं किया था दोस्तों, मुझे वीडियो बनानी थी तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, इसको रहने दूँ। तो इस तरह के जो फ्लावर होते हैं मतलब मुरझा गए होते या फिर डेड फ्लावर्स कहते हैं हम उनको, उनको क्या कर देना चाहिए, पिंच कर देना चाहिए होते हैं। तो जिससे क्या होता है, जो हमारी एनर्जी है इन पौधों पे लगती है, वो इन फूल पे लगती हैं, वो सारी एनर्जी हमारे इन फ्लावर्स को बड़ा होने में लगेगी और बहुत अच्छी ग्रोथ होगी इन फ्लावर्स की। और इसी तरह से देख सकते हो आप, इसमें मेरे कितने, इस वाले में भी कितने हैं, यहाँ पे भी हो रखा है, एक मुरझा रखा है। तो इनको हमें क्या करना है, निकाल देना है जो डेड फ्लावर्स होते हैं। तो ये तो होगी हमारी फर्स्ट गलती। उसके बाद हमें क्या करना चाहिए जिससे कि प्लांट बुशी बने और इसकी ग्रोथ अच्छी हो। दोस्तों एक मेन चीज़ है जो मैं इसमें डालती हूँ, जो मैं आज भी डालूँगी कि जिससे हमें बहुत अच्छी ब्लूमिंग मिलेगी, वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी सबसे पहले। तो उसके बाद बात करते हैं दोस्तों इस गमले को, जो ये फूल है मैरीगोल्ड का, इसको बूशी कैसे बनाएं। तो दोस्तों जब हम नर्सरी से लेके आते पौधे को तो हम उसको रिपोर्ट करते हैं। रिपोर्ट करती बार हमें क्या करना चाहिए, उसके लिए गमला है आठ से दस इंच या आप बारह इंच का गमला भी ले सकते हैं। अगर आप दो प्लांट एक साथ लगा रहे हैं तो बारह इंच का गमला भी सफिशेंट होता है, बहुत अच्छा होता है। तो ये हो गया। उसके बाद आपने क्या करनी है, उस प्लांट की पिंचिंग करनी है। अगर नर्सरी से लाए हो तो नर्सरी से दोस्तों फूल खिले हुए प्लांट बिल्कुल भी ना लाएं आप। हमेशा आप बिल्कुल एक बीज से ग्रो किया हुआ एक पौधा ले सिंपल सा, और उसके बाद उसको रिपोर्ट करें। तो रिपोर्ट करने के बाद उसकी क्या करें, आप पिंचिंग करें। पिंचिंग करने के बाद क्या होगा, उसमें बहुत सारी ब्रांचेज आएगी, जिससे कि आपको बहुत सारी कलियाँ भी मिलेगी और ब्रांचेज भी मिलेगी। और सेकंड, जब हम रिपोर्ट करते हैं जो उसका सॉइल मीडिया है वो कैसा होना चाहिए, तो ये देख सकते हो आप, जो सॉइल मीडिया है बिल्कुल भुरभुरा होना चाहिए, वेल ड्रेन होना चाहिए, उसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं रुकना चाहिए। वो सॉरी, मेरा प्लांट भी ख़राब हो गया। ये देख सकते हो आप, इस तरह से भुरभुरा होना चाहिए। जैसे ये मेरा अभी यहाँ से टूट गया, आप देख सकते हैं मेरा हाथ लगा तो ये टूट गया यहाँ से। तो मुझे कोशिश करनी है कि मैं इसको बचाऊं, इसकी कटिंग लगाऊं। आप इसकी कटिंग भी इस कटिंग से भी इस पौधे को तैयार कर सकते हैं। आप ही के सामने मैं इस कटिंग को अभी लगा देती हूँ इसमें, आप देख सकते हैं। तो कुछ टाइम बाद देखेंगे कि ये कटिंग हमारी सर्वाइव होती है कि नहीं होती है। तो ये हो गया और उसके बाद दोस्तों हम इसमें क्या करते रहते हैं मिट्टी में दोस्तों हम जब हम इसकी जो इस ऐसे दोस्तों जो डे जो डेड लीव्स होती है ये भी निकाल देनी होती है। ये तो एक कॉमन सी बात है कि सभी ऐसा करते हैं। और उसके बाद जो सॉइल मीडिया है, हमें सॉइल मीडिया मैंने आपको बताया, इसमें आप गोबर की खाद डालें और नीम खली, सरसों खली, जब आप इसको रिपोर्ट करते हैं विंटर के लिए हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो कंपोस्ट है वो बनानी पड़ती है, तो आप सब इसमें डालें। और अगर आप फ्लावरिंग के लिए दोस्तों जब आपका पौधा बड़ा हो जाता है तो आप उसमें क्या करें, आप चाहे उसमें डीएपी भी ऐड कर सकते हैं। तो डीएपी से भी आपको काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग मिलेगी, इस तरह से बड़े बड़े फ्लावर्स मिलेंगे। तो दोस्तों मैं क्या डालती हूँ इसमें जिससे कि मुझे ये रिज़ल्ट मिला है, मैंने इसमें डीएपी नहीं ऐड करी है। तो मैं इसमें दोस्तों एक चीज़ डालती हूँ जिससे कि मुझे ऐसा इसका रिज़ल्ट मिलता है। तो दोस्तों चलो मैं वो आप लोगों के साथ वो शेयर करती हूँ। तो दोस्तों वो है ये, आप देख सकते हैं। आप बोलेंगे कि ये क्या है, तो दोस्तों इसमें क्या है, मेरे जो हमारे लोहे के जो जैसे हमारी जो ग्रिलें होती हैं उसका जो लोहे के जो ऐसे छोटे छोटे से पीस गल जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं, जिससे कि हमारे प्लांट को आयरन, कैल्शियम, पोटास, जिंक, मतलब ये सब कुछ उससे मिलती हैं। और साथ ही साथ हमने क्या ले रखे इसमें फ्रेश चाय पत्ती। आप चाहे दोस्तों यूज़ की हुई चाय पत्ती को सुखा के उसको भी इसके अंदर डाल सकते हैं, लेकिन मैं क्या कर रही हूँ इसमें, मैं इसमें ये कर रही हूँ इस तरह से, आप देख सकते हैं इस तरह से। तो आप इसको डाल सकते, इसको कैसे डालना दोस्तों, सबसे पहले क्या करना है, हमने जो हमारी सॉइल है उसको आपने भुरभुरा मीन्स कि ऊपर से आपने इसकी क्या करनी, गुड़ाई करनी है। गुड़ाई करने के बाद आपने इसमें डाल देना है। दोस्तों ये आपने तभी डालनी है इसके अंदर अगर आपकी सॉइल जो ऊपर से सूखी हुई हो और इस गिल्ली गिल्ली सी ना हो। अगर आप गिल्ली में डालोगे तो आपके प्लांट में क्या हो जाएगा दोस्तों, फंगस लग जाएगी। तो इसलिए आपने क्या करना, ध्यान रखना है कि आप इसमें तभी डालें जब आपका पौधा क्या हो, मतलब सूखा, उतनी ड्राई ड्राई सा हो। और थोड़ा थोड़ा सा आपने क्या करना है, एक चम्मच लेना है। तो मैं चम्मच से नहीं ले रही हूँ, मैं सिर्फ ऐसे ही इसमें डाल रही हूँ, आप देख सकते हैं इस तरह से। तो मैं इसके साइडों में डाल रही हूँ ताकि मुझे क्या इससे अच्छा रिजल्ट मिले इस तरह से। तो आप भी इस तरह से डालें और हल्का हल्का सा मुझे क्या करना है इसमें, अभी इसमें पानी नहीं डालना है दोस्तों। तो मुझे इसमें पानी अभी एक दो, मतलब कल सुबह मैं इसमें पानी डालूँगी, आज पूरा दिन इसको ऐसे ही रहने दूँगी। तो इस तरह से मैंने इतनी सी इसमें डाल दी है। तो इसका रिज़ल्ट मैं आफ्टर आपको दिखाऊंगी कि इसका रिज़ल्ट कैसा मिला मुझे, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। आप देख सकते हैं अभी मेरी ये कलियां हैं इतनी इतनी सी। दोस्तों ये बहुत मोटी मोटी सी हैं, अगर आप ढंग से इसको देखोगे तो बहुत, मतलब जैसे ये वाला फूल मेरा खिला हुआ है, इससे भी बड़ा फूल खिला हुआ होता है इसमें, तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगी अब नेक्स्ट टाइम से। तो अगर आपको मेरी वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी ही प्यारी प्यारी वीडियो को देखने के लिए आप बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं किसी और यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, take care friends, have a nice day.